नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Moto G9 mobile में आप यहाँ पे Notification Ringtone कैसे चेंज कर सकते हैं अपनी पसंद का। तो यहाँ पे Notification Ringtone लगाने के लिए आपको क्या करना है, चले जाना है सेटिंग पे। तो सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और साउंड वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे ऐसे स्क्रॉल करना है और नोटिफिकेशन साउंड का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और नोटिफिकेशन साउंड में अभी आपका ये मोटो वाला जो साउंड है वो सेलेक्टेड है, जिस पे एक ग्रीन कलर का है। तो यहाँ पे आपको सिस्टम वाले ऑप्शन भी देखने को मिल जाते हैं। तो सिस्टम में से जो पसंद आ रहा है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे तो ये ग्रीन कलर का हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको ओके कर देना है तो वो सेट हो जाएगा। अब बात रही कि यहाँ नोटिफिकेशन साउंड अगर आप साइलेंट करना चाहते हैं तो नन पे क्लिक कर देंगे तो आपका नोटिफिकेशन साइलेंटली आएगा, किसी को पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो इस टाइप से आप साइलेंट भी कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे अपनी पसंद का कोई गाना लगाया जाए तो यहाँ पे ऐड नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके सामने इस टाइप से डाउनलोड सॉन्ग्स आ जाएंगे। यहाँ से ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा तो यहाँ से आप क्लिक करके थ्री डॉट पे डाउनलोड को क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे सेलेक्ट कर लूँगी तो ये गाना हमारी इस रिंगटोन की लाइन में सेलेक्टेड हो चुका है, यानी ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे मैं इसे सेलेक्ट कर लूँगी, ठीक है, और इसके बाद ओके कर दूँगी। तो Notification Ringtone मेरा सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसकी सेटिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका मीडिया वॉल्यूम आप कितना रखना चाहते हैं, मीडिया वॉल्यूम भी आप रख सकते हैं, कम बजना चाहिए या तेज़ बजना चाहिए, ठीक है। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।